पिछले दिनों इंडिया टुडे को दिए गए अपने एक साक्षात्कार में, इंडिया टुडे के एक कार्यक्रम में सोनिया गांधी ने कहा था कि 2019 में मोदी को जाना ही पड़ेगा और अब उनके पुत्र कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा है कि वो 2019 के चुनाव में प्रधानमंत्री बनने के लिए तैयार हैं। यानी कि वो एक तरह से ये विश्वास जता रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी को बहुमत मिलेगा या वो एक बहुमत वाली पार्टी, सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरेगी और वो प्रधानमंत्री पद के लिए अपने आप को एक सार्थक, एक बेहतरीन चेहरा पाते हैं। अब ये एक बहुत बड़ा सवाल है, हमारे साथ में कबूल हैं आज, किस तरह से इसको देखा जाए कि राहुल गांधी जो घोषणा कर रहे हैं उसके पीछे का मंतव्य क्या है, ऐसी बात क्यों कह रहे हैं?
देखिए, सबसे पहली बात कि 2019 में मोदी के के लेकर जो माहौल है उसमें और ख़ासतौर विपक्षी दलों में कई लीडरशिप उभर के आ रही है। ऐसे में राहुल गांधी ने जो थर्ड फ्रंट इस या फेडरल फ्रंट की जो बातें हो रही हैं या उसमें जो नेता जैसे ममता हैं, अखिलेश हैं, इन सब के बीच राहुल गांधी ने सीधे तौर पर ये बात कहकर उन सारी चीज़ों को दरकिनार कर दिया है, क्योंकि मौजूदा समय में सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस विपक्ष में और जो आने वाला समय उसमें भी लग रहा है कांग्रेस ही सबसे बड़ी पार्टी होगी। ऐसे में राहुल गांधी ने जो विपक्ष के नेता के तौर पे अपने आप की पेश पेशकश कर दी इस के जरिए। दूसरी बात है कि ये जो राहुल गांधी ने जो बात कही है ये बहुत कुछ संकेत कर रहा है। राहुल गांधी ने अब साफ तौर पे देखेंगे गुजरात चुनाव से जिस तरह से उन्होंने अपने अंदर मेक ओवर किया है, खासतौर से राजनीति को लेकर जिन मुद्दों को लेकर वो बात कर रहे हैं, ऐसे में राहुल गांधी को अब नहीं तब, अब राहुल गांधी क्या है, अब पार्टी के अध्यक्ष हैं, 2009 में पार्टी में नहीं बने थे, अब मगर अब उनको बनना ही पड़ेगा क्योंकि अब खुद वो लीड कर रहे हैं। ऐसे में प्रधानमंत्री पद के लिए साफ संकेत दे देना कि हम प्रधानमंत्री के दावेदार हैं, ये एकदम सीधा संकेत है कि विपक्ष के मोदी के खिलाफ वही चेहरा है और विपक्ष को उनके साथ आना होगा। थोड़ा सा विपक्ष में बेचैनी ज़रूर हुई है, लेकिन कहीं ना कहीं इसके सकारात्मक भी संदेश जा रहे हैं। राहुल गांधी ने जिस तरह से एक उनकी जो छवि गढ़ी थी उसमें से वो जिस तरह की उन्होंने बात कही है, ये बहुत कुछ राजनीति के संदेश दे रहा है।
हाँ, लेकिन ये एक तो सकारात्मक पहलू इस बात का कबूल भाई ने आपको समझाया, कुछ और चुनौतियां भी हैं। ये चुनौतियां इस तरह की हैं कि जिस वक्त सोनिया गांधी डिनर डिप्लोमेसी करने की कोशिश कर रही हैं, सारे विपक्षी दलों को एक साथ एक जगह पर इकट्ठा करने की कोशिश कर रही हैं, सारे विपक्षी दल एक बात को मान रहे हैं कि राजनीति और लोकतंत्र और संविधान, इन सबको अगर बचाना है तो मोदी को सत्ता से हटाना पड़ेगा। ऐसे समय में जब आप सबको बुला रहे हों, आप स्वयं अगर अपने आप को उनका सरदार खुद घोषित करने की कोशिश करें तो वो कई लोगों को नागवार गुजरता है। बेहतरीन ये माना जाता है कि लोग आपको सरदार घोषित करें, ना कि आप अपने आप को सरदार घोषित करें। दूसरी जो चुनौती है वो ये है कि जिस अमरीकी मॉडल का विरोध तमाम सारे लोकतंत्र के पक्षकार और विशेषज्ञ लगातार करते रहे हैं कि ये एक व्यक्ति बनाम दूसरा व्यक्ति का चुनाव नहीं होना चाहिए इस देश में, उस तरफ वापस जाएगा अगर हम इसको मोदी बनाम राहुल करते हैं। अगर मोदी की नीतियों के विरोध में एक लामबंद राजनीति खड़ी दिखाई देती है तो शायद ज़्यादा मजबूत लड़ाई होगी, बजाय इसके कि हम इसे व्यक्ति बनाम व्यक्ति की लड़ाई बनाएं। और तीसरी जो एक बहुत महत्वपूर्ण बात इस पूरे इस पूरी घोषणा को लेकर के है, वो ये है कि राहुल भले ही बहुत बेहतर हुए हैं लगातार, राजनीतिक रूप से परिपक्वता उनमें दिखने लगी है, लेकिन अभी भी जिस स्तर की गंभीरता उनके व्यक्तित्व को लेकर के लोगों के बीच होनी चाहिए, राहुल गांधी का नाम लेते ही जिस तरह की गंभीरता लोगों के बीच आनी चाहिए, उस तरह की गंभीरता वो अर्जित नहीं कर पाए हैं। लोग उन्हें स्वीकार करते हुए भी थोड़ा सा असहज हैं, थोड़ा सा लगता है कि समय और लगेगा। तो अगर ये चुनाव मोदी बनाम राहुल बन जाता है तो लोग ज़्यादा मैच्योर, ज़्यादा सफ़ेद बाल वाले व्यक्ति की तरफ ज़्यादा झुकेंगे।
लेकिन लेकिन जिस तरह से नरेंद्र मोदी ने 2014 में जो सपने दिखाए थे, उन सपनों पे सरकार कितनी खरी हुई, चार साल चार दिन बाद पूरे हो रहे हैं, उसका भी मूल्यांकन जनता के बीच हो रहा है। अब एक बार फिर आप क्या, किस तरह से आप जाएंगे वोट को लेके, किस तरह की आप देखेंगे, इसी वजह से सारी चीज़ें तैयार हो रही। दूसरी राम मंदिर के मुद्दे, ध्रुवीकरण की बिसात बिछाई जा रही है, हिंदुत्व के कार्ड खेले जा रहे हैं, इन सब के बीच और अलग अलग जो क्षेत्रफ हैं वो कास्ट पॉलिटिक्स और अपना रीजनल जो पॉलिटिक्स है उसको उभार रहे हैं। और जब कास्ट और रीजनल पॉलिटिक्स आएगी तो वहाँ कहीं ना कहीं मोदी को बहुत बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ेगा और बीजेपी को भी। इसीलिए आप देखें गुजरात में इनका जो वहाँ कास्ट पॉलिटिक्स उभरी, वहाँ नुकसान उठाना पड़ा है। कर्नाटक में भी अभी बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट बीजेपी भी नहीं है, कांग्रेस भी नहीं है, लेकिन बीजेपी जिस तरह से वहाँ गेन करना चाहती थी वो नहीं हो पा रहा है। अभी तक जितने भी सर्वे आए सारे में कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उभर रही है। और आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में सपा बसपा एक हो रही हैं, आर I L D एक, अगर ये हो रही तो कास्ट पॉलिटिक्स ये सारी एक होंगी तो निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश बीजेपी के सत्ता में बहुत बड़ा योगदान रहा है, वो बहुत बड़ा नुकसान करेगा। और ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं जाके कांग्रेस को ही बेनिफिट कर रही हैं। जो ये पॉलिटिक्स आ रही है, वो माया हो या अखिलेश हो, ये कहाँ जाएंगे, क्योंकि इनके साथ एक और संकट भी है, कहीं ना कहीं राहुल गांधी के ही कांग्रेस के खेमे में जाएंगे। ऐसे में राहुल ने अपने आप को पेश करके ये बात कर दिया कि अब आप जिसको आना है इस छत्रप में आए और जिसको नहीं आना है वो बीजेपी छत्रप में जाए। जब बीजेपी बनाम कांग्रेस ये भी होगा तो इनके साथ सेकुलर वोट और ये सारी चीज़ों को लेकर, क्योंकि इनकी राजनीति बीजेपी ने ही नुकसान किया है, तो ऐसे में इनको जाना भी कांग्रेस की पड़ेगा। अभी हो सकता है शुरुआती दौर में जिस तरह से कल बातें आ रही थी अखिलेश के बाद, राहुल गांधी के बयान के बाद अखिलेश की तरफ से या सीपीएम की तरफ से, वो सारी चीज़ें धीरे धीरे काउंटर होंगी और उसका बेनिफिट कांग्रेस के राहुल गांधी को ही जाएगा। आप देखेंगे कि एक साल पहले ही मोदी 2013 में prime minister कैंडिडेट हुए थे, उस वक्त भी बहुत सारी इसी तरह की चीज़ें हुई, लेकिन एक साल के अंदर कैसे कैसे चीज़ें बदली हैं वो भी देखना होगा। राहुल गांधी के साथ भी ऐसी होगी, अभी इसकी राहुल गांधी की ब्रांडिंग होगी और बहुत सारी चीज़ें होंगी, उनके प्रचार का तरीका होगा, मुद्दे होंगे, उसके लिए अलग से एक कम्बिनेशन बनाना पड़ेगा क्षेत्रीय सब पार्टियों का, तो ये चीज़ें होंगी। इसमें दो खेमा राहुल गांधी ने बांट दिया है, एक कांग्रेस एक बीजेपी। अब रीजनल पार्टियों के सामने एक
तो इस तरह से इस तरह से तो एक ये लाभ बिल्कुल राहुल गांधी को मिलेगा। जो सबसे बड़ा लाभ इस पूरी लड़ाई में और इस पूरी घोषणा से राहुल गांधी को होने जा रहा है वो ये है कि पूरब में ममता बनर्जी से लेकर पश्चिम में शरद पवार तक जिस तरह से कांग्रेस पार्टी कमज़ोर नज़र आती है क्षेत्रीय स्तर पर इन सारे नेताओं के सामने, उत्तर प्रदेश का चुनाव अगर हम याद करें तो बहुत चुनाव में भले ही अखिलेश यादव हारे हों, लेकिन राहुल अखिलेश के आगे बहुत ही बौने हो गए थे। इस एक घोषणा से उन्होंने अपने आप को राष्ट्रीय स्तर पे सभी रीजनल पार्टीज से अपने आप को ऊपर उठा करके एक ज़्यादा बेहतर स्थिति में रखने की कोशिश की है। देखना यह है कि इस कोशिश को वो आगे राजनीतिक रूप से विपक्ष को एक साथ लेते लेते हुए भाजपा बनाम कांग्रेस की लड़ाई में कितना परिणित कर पाते हैं और 2019 में इसका जनादेश क्या रहता है। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहिए आज तक डॉट इन पर।